वो धर्या ही नहीं जिसमें नहीं रवानी अबेजब जोश ही नहीं लल्ला किस काम की तरी जवानी देवता ना काठ की मूरती में नमिटी की देवता भावना में विध्यमान है और जैसे नर्मदा माई में बहता हुआ कोई तिनका किसी शिवलिंग के उपर टिक जाए तो क्या महसूस करेगा वैसे ये सिद्धू यहां तुम्हारे महा कुम्ब में आके महसूस कर रहा है मिटी का धेला गुलाबों की क्यारी में आ गया और सच पूछो मैं जब भी सोनिया जी के सामने खड़ा होता हूँ कल कुर्सी भी लगाई थी लेकिन मेरी घुगी पोस्ट हो जाती है क्योंकि आखाश की कोई सीमा नहीं पृत्वी का कोई तोल नहीं सादू की कोई जात नहीं पारस और सुनिया जी का कोई तोल नहीं कोई मौल है कमाए होंगे कमाए होंगे अमबानियों ने पैसे बने होंगे बड़े बड़े सेट लेकिन पिछले 20 साल में अगर किसी ने सबसे ज़्यादा इज़त कमाई है तो हमारी अध्यक्षा सोनिया जी ने कमाई है यह सत्य है और सिद्यू सत्य बोलता है जैसे अनू के बिना परमानू नहीं बनता व्यक्ति के बिना समाज नहीं बनता वैसे ही कॉंग्रस बिना कार्य करता के नहीं बन सकती सिकंदर हो तुम सिकंदर जिताने वाले सिकंदर अलग जगाने वाले सिकंदर अरे कॉंग्रस हारी होगी तो किसी लीडर की वज़े से हारी होगी तुम तो जिताने वाले हो दोस्त सिकंदर हो तुम सिकंदर हालात के आगे नहीं जुकता तारा तूट भी जाए जमी पे नहीं गिरता गिरते हैं हजारों दरिया किसी समंदर में पर कभी कोई समंदर किसी दरिया में नहीं गिरता इसलिए उठो अलग जगा दो स्वबिमान वो सात्विक सुगंदित फूल है जिसके इर्द गिर्द गुणों के भमरे गुंचित रहते हैं स्वबिमान जग गया तो Congress जीत गई मेरा तेरा छोड़ दो छोटे छोटे तिनके अगर एकठे हो जाएं तो छपड़ बनके मूशला धार बारिश को रोक लेते हैं छोटी छोटी घास की पतियां छोटी छोटी घास की पतियां गूत लो तो रसी बना के मतवाला हाथी बांध लो अरे चिडियां इकठी हो जाएं तो शेर की खाल कीन सकती है तुम तो शेरों के शेर बबर शेर हो प्राइम मिनिस्टर एक्स हो सकता है प्राइम मिनिस्टर एक्स हो सकता है MPX हो सकता है MLAX हो सकता है लेकिन दोस्तों कारे करता कभी X नहीं होता अभी एक्स नहीं होता, कारे करता, इस पाठी का जान प्रान और पहचान है, राहुल भाई आया है, मैं राहुल भाई को यही कहूंगा, कि इनको समेट लो, इनको समेट लो, कुछी देर में अगले साल लाल किला पे जंडा आप चहरा होगे, यह तैह है, यह तैह है, और तुम कहोगे, तुम कहोगे, कि सिद्धू आया था, आके चला गया, और भाई के बारे में कुछ नहीं बोला, तो सुनो, कहते हैं, सिद्धू कहता है, ताली ठोको ताली अप धुकेगी देखना, है अंधेरा बहुत, सुन ले मेरे भाई जहां भी है, सुन ले, है अंधेरा बहुत, अब सूरज निकलना चाहिए, जैसे भी हो, ये मौसम बदलना चाहिए, और जो चेहरे रोज बदलते हैं, नकाबों की तरह, अब जनाज़ा धूम से उनका निकलना चाहिए, अपने आपको छोटा मच समझना दोस्तो, अपने आपको छोटा मच समझना, क्योंको तुम, कॉंग्रेस की जान प्राण हो, और कॉंग्रेस कोई बर्फ की डली नहीं है, जो धूप में पिखल जाएगी, कॉंग्रेस सत्तर साल पुरानी पार्टी है, अलग जगाने के लिए, महात्मा गांदी का सत्य है तुम्हारे पास, जवाहलाल नहरू की जलती हुई जवाला है तुम्हारे पास, राजीव जी और इंदरा जी का त्याग है, उनका बिखरा हुआ खून है तुम्हारे पास, जो पुकार पुकार के तुम्हें कह रहा है, सक्तियां सहने के लिए पत्थर का जिगर पैदा करो, और कॉंग्रेस की खातिर जो कट सके, वो सर पैदा करो, जदी सिद्धू रहा, जड़ से उखाड़ दूगा इनको, जड़ से, यह मेरा वजन है, यह मेरा वजन है आप, और मैं, मैं सरदार मौन मोहन सिंग से, माफी भी मांगना चाहता हूँ, और जुके, जुकते वो हैं जिन में जान होती है, अकड़ना तो मुर्दों की पहचान होती है, मैं यह कहना चाहता हूँ, के सरदार मनोहन सिंग, जो आपके मौन ने कर दिया, वो बीजे पी के शोर शराबे ने नहीं किया, सयानों का कहा और आमलों का खाया देर में पता लगता है, मुझे दस साल बाद पता लगा सर, लेकिन आपके मौन के लिए कुछ अर्ज कर रहा हूँ, आपके मौन के लिए कुछ अर्ज कर रहा हूँ, परिंदों को मनजल मिलेगी हमेशा, परिंदों को मनजल मिलेगी हमेशा, ये पैले हुए उनके पंक बोलते हैं, वही लोग रहते हैं खामोश अक्सर, जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं, आप तो सर, राज जोच्छी बन सकते हैं, आपने कहां, दो परसंट जीडीपी करेगी, खटैक गिरी, और आपके टाइम, एकॉनमी अर्भी घोडे की तरह तक्रक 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 दोडती थी, और आज कच्छुए के चाल चल रही है, अर्भी घोड़ा चाहे कमजोर क्यों न हो जाए, बुड़ा क्यों न हो जाए, गधों के अस्तबल से कहीं बेतर होता है, खोको, तका के ठोको, सर, आपने महनत ऐसी खामोशी में की, के सफलता ने शोर मचा दिया, ठोको ताली, मैंने गंगा नहाली सर, आपके चरणों में सर रखके, आप सरदार भी हैं, और असरदार भी हैं, क melhor करों वेन सर. कि वे रखके बाद के तेनिक, झालूं इज हुआ जोर वे सफली में की, खनलूं उन चलीया, elections are not fought elections are not fought for the next election elections are fought for the next generation election अगले election के लिए लड़ा नहीं जाता है election अगली पीड़ी के लिए लड़ा जाता है अच्छा हिंदी में हिंदी में बोला तो ताली और अंग्रेजी बाउंसर और मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ चिदामरम साब का भगत सिंग कहा करते थे और मेरे हीरो है वो मेरे रोल मॉडल है मेरा सर्वस्फ हैं वो वो कहा करते थे गूंगे बहरे कानों तक आवाज पहुंचानी हो तो धमाका जरूरी है चिदामरम साब आपके भाशन ने आज धमाका कर दिया धमाका बिस्फोड थम घिला दिया जगा दिया कारेकरता में अलग जा गया मैं सुना करता था एक बीजेपी की वक्ता वो कहती थी और बड़ी कमाल की बात कहती थी गुरू वो कहती थी बड़ी ठोस बात कहती थी गुरू वो कहती थी के एक अभिनेता एक्टर एक अभिनेता लोगों को तीन घंटे बेवकूफ बनाता है लेकिन बीजेपी के नेता उम्र भर बेवकूफ बनाते हैं ठोको ठोको ताडी ठोको सत्य बोल रहा हूं पंद्रा लाख बैंक में आ जाएगा कहां फुर रो गया है जी दो करोड नौकनिया दे दूँगा शिक्षा शिक्षा काम देनूगा आए है हर इच्छा को पूरा करने वाली ये वो धन है जो विदेशों में बिचोरी नहीं होता ये वो धन है जो करूप को सुन्दर कर देती और किसी को शिक्षा दे दो या किसी भूके को रोटी दे दो उसे फिर भूक लगेगी लेकिन किसी को नौकरी दे दो वो हजार भूकों को पेट भरेगा उनका और ये अबादत मुन्मौन सिंग जी ने अमरम साब जैसे लोगों ने की है अबादत नहीं है अबादत नहीं है सरफ मौला को खुमा देना माला घुमाई टूं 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 अबादत नहीं है सरफ माला को खुमा देना अबादत है किसी भूके को रोटी खिला देना किसी रोते हुए को हसा देना किसी उजड़े हुए को भसा देना और समाज की हर बाधा को हटा देना ठोको ताली यह इबादत कॉंग्रेस ने की है अलक्स जाग जाए तो सब कुछ जाग जाता है दोस्त मैं यही कहना चाहता हूँ कि इनके जूट का पड़दा फाश हो गया वो सनी देओल एक्टर धांसू वो कहता था तारीक पे तारीक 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 और बीजेपी वाले जूट पे जूट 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 उंचे लंबे लगते हैं ये मैंने नजदीक से देखा है मुँचे लंबे लगते हैं लेकिन बांस की तरह खोखले हैं अंदर से और मेरा राहुल भाई मैं उसे भी मिला हूँ गन्ने की तरह हैं अंदर से भी मिठू मिठू और बाहर से भी मिठू मिठू ठोको ठोको भाई के नाम पे ठोको चालिस डॉलर चालिस डॉलर कम हुआ चालिस डॉलर कम हुआ ओल बैरल का और कितने बड़े जबरदस्त आनन चर्मा जी इनकी स्पीच सुनके मुझे बड़ा आनन दाता है इन्होंने बताया है सबेरे तो फिर क्यों नहीं कम हुए रेट क्यों नहीं कर कम हुआ सरकारें भमरे की तरह होती है शास्त्र लिखता है वेद लिखते है सरकारें भमरे की तरह होती है के फूलों का रस भी ले ले लेती है कर्ज के तोर पे फूल भी खुश और भमरा भी खुश लेकिन तुम तो खून चूसने वाली जोंक बन गए खून चूसने वाली जोंक तुमने तो तबाख कर दिया हिंदुस्तान बरबाद कर दिया हिंदुस्तान GST कबर सिंग टेक्स ठोको? मैं जूड वोल रहा हूँ? कबर सिंग टेक्स क्या मौल में आज बेलकुल जमीन फाड़के अवाज आ रही बिजनेस तबाह हो गए जो किसान अन्न दाता था वो भूका मर रहा है जो मकान बनाता था कारपेंटर उसके पास मकान नहीं है और जो बुनकर कपड़े बुनता था हमारे लिए वो नंगा खड़ा है मोदी साहब नंगा खड़ा है और फिर मालिया के साथ तफी तफी और निरव मोदी के साथ लवी डवी ठोको ठोको ताली ठोको दोनों चोर है दोनों चोर है पक्स बात नहीं होना चाहिए चोर-चोर मौसरे बहाई निलाम करके रख दिया इन्होंने देश को गरीबों का हम जैसे लोगों का खून पसीना उसकी कमाई खा ली इन लोगों ने इसलिए ये कॉंग्रेस प्रण करती है प्रण करते हैं आजादी की शाम नहीं होने देंगे वीरों की समाधियों को बदनाम नहीं होने देंगे जब तक तन में गर्म लहू की एक बूंद भी बाकी है भारत माता का आँचल निलाम नहीं होने देंगे मोतरमा अगर तुमने टल्ली बजाई तो फिर बीजेपी की पुंगी नहीं बजेगी बहिया मुझे माफी मांगनी पड़ेगी आज कल विमन एमपावर्मेंट का जमाना है शादी के पहले मेरी मुझे खड़ी होती थी आज देखो ठक करके नीचे होगी सुनियाजी के सामने मैं इनका तिरसकार कैसे कर सकता हूँ बिल्कुल नहीं मैं कोई बाशन देने नहीं आया था दोस्तो कॉंग्रस की आत्मा मेरे पिता 42 साल 42 साल मेरी मां कॉंग्रस के लिए मेहनत करती रही मेरी तो ये घर बापसी है घर बापसी और मेरी एक ही तमन्ना है और मेरा भी एक प्रण है पता नहीं कुदरत को क्या मन्जूर है और कुदरत क्या चाहती है मैं योगी हूँ योग में लीन रहता हूँ घंटों ध्यान में घंटों और सच चिदानान देशी लिए सट्य काव पासक हूँ वो सट्य जो चिछ को आलादित कर दे उस सट्य में लीन रहता हूँ मैं अपने आराध्य सदाशिफ शंबू की आज सवगंद लेता हूँ अपनी नेक माँ जिसका मैंने दूद पिया था उसके कर को उतारने के लिए आज ये वचन देता हूँ अपने पूरवजों का आशीरवाद अपने सर्क पे लेके कहता हूँ कि जब तक मेरी धमनियों में लहू है राहुल भाई को लाल किला पे जंडा चड़वाए बिना नहीं मानेंगा मैं बात मैं आपको कहना चाता हूँ अगर मैं वो बात नहीं करूँगा तो फिर मैं एक कृत घंड साबित हूँगा मेरी माँ कहा करती थी बेटा भगवान के पास कोई जर्म करके जाना तेरा जर्म माफ हो जाएगा लेकिन कभी एहसान फरामोश बनके कभी नहीं जाना क्योंके फिर एहसान परामोश इंसान का बोज धर्ती डोती नहीं मैं सबसे ज़्यादा एहसान प्रियांका जी का मानता हूँ मैं नहीं आता था भाई अपनी योग लीला से बाहर मैं सबसे ज़्यादा एहसान प्रियांका जी का मानता हूँ उनके साथ एक बार मिलना क्या हुआ कि मेरे अंदर विश्वास जग गया कि भारत वर्ष बदल सकता है बदल सकता है मैं उन्हें मानता हूँ मैं उन्हें जानता हूँ और बाँ जिना की पकड़िए सिर दीजिए बाँ न छोड़िए अगर बाँ पकड़ ली सिर जाए तो जाए बाँ नहीं छूटेगी ये मेरा वचन है इनी शब्दों के साथ मैं आप सब का धन्यवाद करता हूँ कोटम कोट धन्यवाद करता हूँ कि आपने इस महान मंच के उपर इन बड़े लोगों के सामने इन बड़े लोगों के सामने मुझे बोलने का मौका दिया गौर अफपूर्ण बिताया हुआ एक घंटा कीरती रहत युगों से कहीं बेतर है बुलबुला चाहे एक पल क्यों न जिये दर्या में सबसे उँचा होके जीतायी है मेरे लिए दुनिया में सबसे उँचा पल था बात खतम खटै